नमस्कार मैं पंडित नरेंद्र पाधिया लाइव हिंदुस्तान के जोतिशिय कारिकरम में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं सबसे पहले हम लोग 26 सक्टूबर 2021 की ग्रह इस्तिति देखते हैं राहुल देशब राशी में, चंद्रमा मिथुन राशी में, बुद्ध कन्या राशी में, सूर्य और मंगल तुला राशी में, शुक्र और केतू, ब्रिष्चिक राशी में, गुरु और शनी महका राशी में राशिवल देखते हैं मेश राश पराक्रम रंग लाएगा रोजी रोजगार में तरक्की करेंगे स्वास्त में थोड़ा ध्यान दीजे प्रेम और संतान भी मध्यम दिख रहा है लेकिन कोई बड़ी बात या कोई बड़ी घटना जैसी बात नहीं दिखती है ओवर ओल ठीक ह आपका हरीवस्तु का दान करें ब्रिशव राश धनकावक बढ़ेगा को टुम्बों में ब्रधी होगी स्वास्त अभी मध्यम है लेकिन प्रेम और व्यापार के इस्तिति काफी अच्छी गड़ेश जी को प्रड़ाम करते रहे हैं मिथुन राशे सितारों की तरह अच्छा वक्तियों दिखाई पड़ रहे हैं वो जस्वी ते जस्वी बने रहेंगे प्रेम और संतान पर थोड स्वास्त बहुत खराम नहीं दिख रहा है थोड़ा मध्यम जरूर दिख रहा है हरी बस्तु का दान करें सेंग राशे आशातीत आयमें सफलता मिलेगी रुका हुए धन वापस मिलेगा आयकिने में शोत मनेंगे स्वास्त मध्यम है लेकिन प्रेम व्यापार के इस्तिक स्वास्त बहुत अच्छा प्रेम व्यापार के इस्तितेवी काफी अच्छी दिख रहे है जुवान पर थोड़ा करक भासा का प्रयोग ना करें लाल बस्तु का दान करें तुलाराशी एक रौब और रुवाब बहुत अच्छे से बना हुआ है और जीवन में तरक्की करते दिखाई पड़ रहें यात्रा में लाब होगा धार्मिक बने रहेंगे बस थोड़ा सा स्वास्त बहुत अच्छी नहीं दिख रहें इस बात में ध्यान दीजिए सुरी को जल देते रहें ब्रिश्यक्राशी जोखिम भरा समय चोट चपेट लग सकता है किसी परिशानी में पड़ सकते हैं पर स्थित्या प्रितिकूल है किसी भी तरह के कोई रिस्क नहीं सरकारी तंत्र से भी थोड़ा होश्यार है स्वास्त मध्यम प्रेम और व्यापार की इस्थितिक करिब करिप सही है हरिवस्तु का धान कर धनुराश जीवन साथी का सहयोग मिले मिलेगा व्यापारिक लाब होगा स्वास्त प्रेम व्यापार सबकुछ बड़ा अधुद दिख रहा है बहुत बढ़ी है गड़ेश जी को प्रडाम करते हैं मकारश विरोधियों पर भारी पड़ेंगे रोजी रोजगार में तरक्की करेंगे स्वास्त की स्थिति अच्छी है प्र प्रेम व्यापार के स्थितिक काफी अच्छी गणिजी को प्रडाम करते हैं नमस्कार